सलाम मेरे यजीज़ मंको दुनिया की ना पूरी हिस्टी में बर्नौल की डिमांड में इतना इसाफा कभी भी नहीं हुआ जितना पिछले तीनों से स्टॉक इतने उपर गया ना बर्नौल वाले आप सोचने हैं कि क्यों ना चोटी सी ट्यूब में क्रीम बेजने की बजाया है पुरी की पुरी फैक्रिया उखा कि इंडिया के प्राइम निस्डर हाऊस में लगा दी जाया है मोदी जी ने जब से इम्रान खान की स्पीद सुनी है ना यूएन में ये हमें तरिया लगाता है किसी से करता भी नहीं है बिचारा मोदी ट्रॉमाटाइजड है एमीन जाहर है पुरी स्पीच में मुझे लग रहा था कि अभी इम्रान खान ने कहना है ओए मोदी तुमारे बाप का कश्मीर है जो भूल जाएंगे लेकिन जो भी कहो इम्रान खान की स्पीच सुनके पूरी अवाम कर रही है सिवाए कुछ उन लोगे जिनके इगो इतनी शदीद किसम की हट हुई है कि वो मोदी की तरह ना बाटब में बरफ डालके बरफ के अंदर बैठे हुए है मतलब ये लोग मर जाएंगे पर इमरान खान की तरहीफ नहीं करेंगे सबसे विले तो बिलावल भुटो भाई बाट सुन मुझे ना तेरे से हम धर्दी है बिचारा गोरों में पूरी लाइफ बड़े मज़े से गुजार रहा था बाट से लागे पाकसान में बढ़ा दिया कि बेटा मेरी दीवी स्क्रिप्टे पढ़नी है तुने मुझे लगता है कि बिमरान खान की स्पीच से मोधी के सास्थ ने इसका दिमाग पर भी बड़ा गहरा असर बड़ा बिचारा टैमिज हुए पहले अपने पापा के बढ़ा च्छा करो खर उपने के करूँ चूस्पाइ तो बर्नोल और बरफ की सप्लाइ जा रही है रहाम खान की घर पे ओ, नहीं नहीं उसके घर तो बर्नोल तब से सप्लाइ की जा रही है जब से इमरान खान ने बुश्रा बीबी से शादी की थी उसको तो छोड़ी तो बिचारी शदीद सद्मे में है मूवोनी नहीं हो पारी उसकी तो चील वाली निगाह हर वक्त इमरान खान पर होती है अभी भी वो इस सच को एकसेप्ट ही नहीं कर पाई कि इसको छोड़ने के बाद वो प्राइम मिनिस्टर बन गे और खातूने अबर बुश्रा बीबी बन गई है और ये बिचारी हाथ मलती रह गई है कुछ लोग है जो किसके लिए मरान खान को गालियां दे रहे है यहूदी इसलाम की बाते करेंगा बहुत अच्छा है यहूदी है यार मैं तो कहती हूदी यहूदी है तो कहतीं कि आल्ला हमारे मुलक ऐसे यहूदी यहूदीन से नवाज़े भिर तो जिसमें इतनी तपड़ और इतने गड़्स हों कि वो टंके की चोट पर अपने मजब को डिफेंड करें और खुले याम कश्मीरियों पर होते विज़ उन पर हवाज उठा सकें मोदी की हरकतों का मज़ाग उड़ा सके सीनातान के फकर से ऐसे चले जैसे किसी का खौफ ना हो तंग आ चुकी है या कौम पर्चियों से देख दे के पढ़ने वाले सोक और लीडर्स को सुन सुन के जो के ना तो कोई काम की बात करते हैं ना कुछ एड्रेस करते हैं पेंटे तुनी तक चड़ा के पेड़ बाहर निकाल के पच्चियों से पढ़ पढ़ के मुल्का इमेजी खराब कर दिया था इनों ना इम्रांग खाने अपनी स्पीच का स्टार्ट किया है क्लाइमिट चेंज से ग्लोबल वार्मिंग से और मोधी ने अपनी स्पीच का स्टार्ट कैसे किया था मला क्यास करो नहीं नहीं क्यास करना पड़ेगा टोइलेट से हाँ केता है पिछले पांच सालों में ग्यारा करोड से ज्यादा टोइलेट बनाई है मैंने इंडिया में यहां से शुरूई थी इनकी स्पीच यूएन में नहीं नहीं गू कियर्स इनकी सोच टोइलेट से शुरू होके टोइलेट पर खतम हो जाती है इमरान खान टॉक्ट अबाउट क्लाइमेट चेंज मरी लांडरी तोहीर ने सहलत इसलाम एक ही मख़ब है जिसको 1400 साल से फॉलोग किया जा रहे है कश्मीर के इशुक इतने एच्छे से एक्स्प्लेइन किया कि महाँ महीनों से जो कर्फ्यू लगाव है फौज गुसीवी है जल्म हो रहे हैं रेप सो रहे हैं मोधी के फेक सर्जिकल स्ट्राइक का मजाग भी उड़ाया जिस पर तालियां भी बजी थी इतने एहम उठाए और मोधी के 17 मिनट की तकरी लग रहा था जैसे एलेक्शन केंबेन चला रहा है कि मैंने बाथरूम बना दिया मुझे लोगोंने वोड दिया मेरी सरकार ने ये किया वो किया ये नहीं किया वो नहीं किया अब एक बावले तो इधर इपॉर्टनट इशूस पर बात कर कश्मीर को एक्स्प्लेन करो दर क्या चवलियां बगारतियां पहलाई मिया तूने चिदर आगे अपनी गव़र्मेंट को अच्छा अच्छा करने कि बात कर रहा है चंगा रगड़ा यार इम्रान खान मोदी को मैं कहती हूं किसे भी ज्यादा करना चाहिए था लेकिन जो भी है वियर एक्स्ट्रीम्ली प्राउड ओफ हैं कोई तो है ना जो किसी के प्यों से भी नहीं डरता खुल के बात करता है बात करने की इमत रखता ह स्पीच में तुम्हारा फेवर्ट पार्ट कौन सा था और जाते जाते ना मोदी के लिए एक लाइन में लिखते जाना तो तुम उसको क्या कहना चाते हो और आज के लिए बस इतने ही था ये वीडियो बनाते हुए मुझे परसनली बड़ा मजा आया है अब अगली वीडिय